वाहि भुरू, साहिब जीओ, सो शिख सखा बंदप है पाई, जे गुर के पाणे विच आवे, अपने पाणे जो चल पाई, विच्छुड चुटा खावे, और मजब सब्रची बंदियान, अपने चिन चलाई, मजब खालसा है अकाल का, किस ना एक शिदाई, सगल दुआर का उच्छाड कै, गहे उ तुहार दुआर, बाहे गहे की लाजयास, गुबिंद दास तुहार, सगल दुआर का उच्छाड कै, गहे उ तुहार दुआर, बाहे गहे की लाजयास, गुबिंद दास तुहार, सत्नाम सिरी वाहे गुरू साहिर जी यो, सोरठा कंगा दोनों वहत, पागचन कर बंदई, दातन नीत करे, नां दुख पावे लाल जी, सोर्ठा कंगा दोनों वहत, वाहे गुरू जी का खालुसा, वाहे गुरू जी की फते, परम सनमान जोग, सत्गुरां दी साजी अते निवाजी, गुरू का जास, गुरू की मर्यादा सिखन दे लई, सत्गुरू साहिब जी दे हजूर पावन हाजरियां पर करके, सत्गुरू साहिब जी दियां महान खुशियां दे पातर बढ़न दे लई, सत्गुरां दे हजूर हाजरियां पर रहां, जो पावन पवित्तर सत्गुरू साहिब जी दी मर्यादा दी विचार चल रही है, जेशदे अंदर सत्गुरू साहिब जी दी महान बक्षिश जेडे केस हन, उनना दी जेडे विचार आपां कई रोज तों विस्थार पूर्वक कर दे आ रहे हैं, सिख विदवान महापुर्ख सानो ए गल्दी द्रिडता करवाँदे हन, के एक जेड़ा सिख है, एक केसां तो बिना संपूर्ण नहीं हो सकदा, आज दी जेडे विचार है, आपां उसनो एस विशेदे उपर करना है, के एक जेड़ा सिख है, ओ केसां तो बिना किमें संपूर्ण नहीं आखिया जा सकदा, एस दे लई सितकार जोग ग्यानी उद्म सिंग जी ने बढ़िया सुन्दर उदारना दे राही समझाया है उन्हा ने एक उदारन ये दिती है के फर्ज करो के कोई मनोख बजार दे विच्चों दुकान दे उपरों जेड़ी दाल है उखरीद के लेंदा है ते दुकान वाले नू जाके आखदा है के में नू दाल देना करो ओ जेड़ी दाल है उखरीद के कर लेंदा है करे आन के अपनी माता नू अपनी कर वाली नू आखदा है के अज दाल बनाई जावे उस्तों बाद जदों प्रशादा पानी शकन लगदा है प्रशादा शक्दियां होयां जदों दाल मंगणी होवे फिर अपनी माता नो अवाज मारदा है के माता में नो दाल होर देना करो ये पहली उदारण है दूसरी उदारण आपा लेने हैं के जमें आपा किसे मनोख जां किसे गुरसिख नो आखिये के पाई तुसीं साड़े करे परशादा पानी शकना है आजदी जड़ी रोटी है उस साड़े वाल होवेगी ओ जड़ों कोई पावना वाला गुरसिख किसे नो आखिदा है के आजदी रोटी तेरी साड़े वाल है ओस रोटी दा कैन दा मतलव ए नहुंदा के कली रोटी ही ओसनो खवाणी है ओ रोटी कैन दे विच दाल सबजीवी आवेगी ओस दे विच जड़ी कोई चटनी और दही आदक होर जड़ी पदार्थ ने ओवी विच समिलत होणगे जाँ ए समझ लेना करो के पावें कोई शत्ती परकार दे पोजन त्यार कर लवे पर जे ओस दे विच अन ना होवे रोटी ना होवे ता ओसनो अपाँ ए नहीं आख सकदे के अज असी फलाने मलोखनो रोटी शिकाई है प्रशादा शिकाया है कैन तो पाव है ए जड़ियां उदार्णा ने ए सनो इस परकार समझाओंदियां ने के जड़ों दाल दुकान ते पई सी ओदों वी उस दा नाम दाल सी जड़ों मा उसनो लून मिर्च मसाला पाके उसनो बना रही सी फिर वी उस दा नाम दाल सी फिर जड़ों होर खान दे ले दाल मंगी ते उदों में उसनो दाल कैके आखिया गिया पावे के बारी तौर ते जड़े केस हन उना दे लई ए उदारन ग्यानि उदम सिंग जी प्रवान कर रहे हन ब्यान कर रहे हन के जे इमान लेना करो के ओ जेड़ी दाल तियार किती है पावे के ओ दाल तियार होन तो पहला भी दाल सी जे उस दे विच मिर्च मसाला पाद दिता गया ते उस तों बाद भी ओ दाल ही आखिया पर जे कोई एकला ही मिर्च मसाला पानी को ओल के एक बने रख दे वे तो जेड़ा कौल है उसनो दाल दा नाम ने दिता जा सगदा ते जदो बनी होई दाल नो आवाज मारी जावेगी एनी आखिया जावेगा के मेंनो दाल, मिर्च, मसाला, पाणी ए सारा कुछ ले आके देओ उत्हे एकला आखिया जावेगा के मेंनो दाल होर देना करो के एक सिख दा जिड़ा जीवन है ये जिथे अंतरीव तौर ते गुर्बानी पढ़नी परमेशर दे नाल जुड़ना गुर्मंतर दा अबियास करना जिथे ए चीजां जुरूरी हन उठे बारी तौर ते जेड़े केस हन क्योंके जेड़े वस्तुआं जा जेड़े गुण हन ए दो परकार दे हुंदे एक हुंदे या मुख गुण ते दूसरे हुंदे हन गुण जे असे उस मिर्च मसाले दे विच्चों दाल जेड़ी है उँ है मुख वस्तुआ बाकी जेड़ियां चीजां हन उन आनू गौन वस्तुआ जानदा है दूसरे दरजेदियां वस्तुआं हन उसे परकार जेड़ा गुर्शिखी दा जीवन है एस दे अंदर जेड़े केस रखने उँ इतना कम कर दे हन पर आज दे समें दे अंदर साड़ी मान सिकता ये बन गई है क्योंके असल दे विच्च किसे वी शब्द दा जदो विगाड ओंदा है ते ओ जेड़े शाब्द ने ओ साड़ी मान सिकता दे उपर गहरा असर शड़ जान दे है जिमें के आपां समझन दा जतन करिये के किसे समें गुरू कर दे अंदर सेवा करन वालिया नो महंत आखिया जान दा सी पर जदों ओ अपने किरदार तो गिरे उना ने एस अस्थाना दी सेवा करन दी बजाए इना नो काबज कर लेना कीता ते ओ थे ओ जेड़ा महंत शब्द सी ओ वी विगड गया ओ किसे होर अर्था माडे अर्था दे विच वर्तिया जान लग पिया सिरी गुरु गोविन सिंग महराजी दे वेले गुरु करादी जेड़ी सेवा संभाल है ओ मसांद करिया कर दे सन ये मसांद जेड़ा शब्द है ये माड़ा नहीं सी ओस दे पिछे जेड़ा किरदार सी ओ माड़ा हो चुके है सी एसलिए समाद दे अंदर मसांद शब्द तों जेड़ी ईरखा द्वैश दी पावना ओ शुरू हो जाना किती शायद सनु लगदा है कि जिन्दगी दे विच जेड़े असी शब्द बोड़ दे याँ ओ सनु असर नहीं कर दे पर सचाई असल दे विच ए है कि साड़ा जेड़ा जीवन है ओ शब्दा दे उपर टिक्या होया है ति एक शब्द जेड़ा आम करके अपन गुर्सिखी दे विच वर्त दे या सहज तारी एक शब्द है केसा तारी और दूसरा शब्द है सहज तारी ये जेड़ा सहज तारी शब्द है पहला किसे होर अर्थां विच वर्तिया जन्दा सी क्योंके सिरी गुरु नानक दे महराजी तो ही जेड़े सहज तारी गुर्सिक सान जेड़े जेड़े वी सत्गुरां तो परबावत होए ओ चाहे हिंदू होन चाहे मुसल्मान गुरु सहबान जी दी परमेशर वाही गुरु दी रभी हुकम नो मन दें होया के ए जेड़ा खालसा पंथ दा जेड़ा अकाल पुर्ख दा सजना है एस दी जेड़ी त्यारी है ओ सिरी गुरु नानक दे महराजी तो प्रारंब होगई सी ते एस लई शेमे पात्षा तो बाद जितने वी गुरु सिख साना इतिहास दे विच जिकर आउंदा है के बहुते गुरु सिख पंजाक कारां दे तारनी पहला ही हो चुके सन एस दा पर्मान आपां सिख कर दिने के पर्मान की है आपां सारे इतिहास सुन दे आँ के शिरी गुरु गोविन सिंग महराजी ने जदों खालसा सजना दे जेड़ी त्यारी कीती पावन अम्रत दा बाटा तियार कीता उत्थे विदवाना ने वखरो वखरी जेड़ी गिंती है उ लिखी है उदारन वजों आपां एक पर्मान मान लेने हां के कटो काट पच्ची हजार संगता ने जेड़ा अम्रत पान ओ कीता पर इतिहास दे वेच किते ए ने जिकर आउंदा के पच्ची हजार जेड़ी करपान है शिरी साहिब है उ केस ने तियार कीती उस समय जाँ उथे ए पर्मान ने मिलदा के जेड़ा पंजा हजार के शेहरा है क्योंके कटो कट दो के शेहरे चाही दे सन उथे ए पर्मान ने मिलदा जेमें आज दे समय दे अंदर के ते समागम होवे अम्रत संचार दा ते उथे जेड़े गोरसे हुंदेया उ करपाना दी क्शेहरे देन दी जेड़ी सेवा कर देया उथो सानों पता लग जानदा है के फलानी जगा इनने अम्रत तारी जेड़े सान उनना ने अम्रत शक्या है ते नाल कर पाना अते होरक कारां दी सेवा होई है ओवी नाल नाल गल जे बहुत वड़ा समागम होई ते आपानू अखबारां दे विच पढ़न दे ली मिल दी है जां आम असी लोकां दे कोड़ों सुन लेने हैं के फलानी जगा शेस्तर भी वंडे गए कार भी वंडे गए पर इतिहास दे अंदर किते वी ए जिकर नहीं होँदा के जदों सत्गुरु साहिब जी ने गुर्सिखा नू अमर्त दी दात दिती ते केडे गुर्सिखा ने पजा हजार कशेरा तियार किता पच्ची हजार करपान तियार किती एस गल्दा प्रमान ना मिलना एगल सिद करदा है के जदे गुर्सिखा नू कशेरा तारी केसा तारीक कार तारी पहला तो सन। सिर्फ आहरी जिड़ा टच्च है, आहरी जिड़ा कदम है, आहरी जिड़ी सिमा है ओ सत्गुरु साहिब जीने अमर्त दा बटा तियार करके तै कर देना किती एस गल्दा प्रमान सनू एस इद करदा है के सहज तारी जिड़ा शबद है उना गुर्सिखां देली वर्तिया जान्दा सी जेडे स्रीगुरु नानिक दे महराजी दे पावन बोलना तो परबावत हो करके एजेडी रभी दात केस हन उना नुछ संबाल के रख दे सी क्योंके स्रीगुरु गोविन सिंग महराजी दे वेले वी जिनना जिड़े गुर्सिख त्यार बर त्यार सन उना ने अम्रत दी दात प्रापत गीती ते बाकी कोज गुर्सिखा ने आखिया के असी सहजे सहजे अम्रत शाक लवांगे उत्थों ये जिड़ा सहज तारी शब्द उ उत्पन होया जापदा है पर उ सहज तारी शब्द इनना को लमकिया कि अज उस दा जिड़ा रूप है उही विगड़ जाना कीता आज दे समेदे अंदर जे कोई केस कटाई भी होन किसे ने उस नोवी अपा आख दिन्या के इस सहज तारी गुर्सिख है असल दे अंदर सहज तारी शब्द ग्यानी उदम सिंग जी बचन लिख देने के इस जेड़ा सहज तारी शब्द है मेरे शब्दां दे विच ए एस गलनों सिद करदा है के अमर्त तारी हो करके केसा तारी हो करके बाकी दे जेड़े देवी गुर्ण हन उननों सिखना उस दे लिख सहज तारी शब्द है के असी अमर्त वी शक लिया है पंजाक कारां दे तारनी भी हो गया बाकी दे जेडे दैवी गोण हन उनन वसी सहजे सहजे सिख रहे हैं पाव असी होली होली गुर्बानी पढ़नी गुरु की संगत करनी गुर्दवारा साहिव जाके सेवा करनी गुर्मुख प्यारियां दी पावना दे नाल सेवा करन्दी जेडी जाच है असी ओ सिख दे जा रहे हैं ए शब्द इन्ना अर्था दे विच वर्तना जादा जोग है जादा लाब कारी है रहाओ विचार सिखांदा जेडा जीवन है जेवें साटा जेडा मुखडा है मुखडे दे उपर देख लो किन्ने आंग साटे शशोबत हन मत्था है केस हन अखा हन नाक है मुँ है मुँ दे विच सामने देशरे दांद हन एश परकार जे साटा मुखडा साटे किसे आंग दे उपर टाक लगया होवे तामी काम चाल सकता है जे साटे मुँ दे उपर कोई फिंसी फोडा होवे तामी काम चाल सकता है पर तुसी सोच के वेखो के जे साटे मुखडे दे उपर केस ना होन ते किन्ना बाद सूर्त जेडा मनोख लगेगा एस लई विद्वान पुर्ष उदारन दिन्दे हन के गुर्षिखां देली केस इन्ने जरूरी हन जिनना मुँ दे उपर बाकी अंगां दे होन दे बावजूद नक होना बहुत जरूरी है जिमें मुखडे दे उपर जेडा मुख अंग ओ नक है उसे परकार ही गुर्षिखी जीवन दे विच सब तो जेडा पहला अंग है ओ केस हन जिमें अपां सिरी गुरू गोविन सिंग महराजी देवी पावन बचन पढ़ दे हा के कड़ा कार दो कच कंगा बिदां के ए जेड़े पंज कार हन इना तो बिना फिरवी जेडा गुर्षिखी दा जेडा एक होंद है विचार है ओ किती जा सकदी है पर बिना केस हेच अस्त जुमला निशां पर इना दे विच्चों जेडा मुख निशांड मुख चिन ओ केस हन जिना नू हेच दा अर्थ है उकका भी हेच दा अर्थ है थोड़े मातर भी उना नू सरीर तो दूर नहीं किता जा सकदा मुख क कारा दे विच्चों जे कोई क कार ओंदा है ता ओ हन साड़े केस हास दे अंदर तां इतो तक वी बचन आखे हन के देज बेन केस जो पाहुल तारे तेसपा खंडी दूर निवारे ये जिड़ा देज शब्द है ये बड़ा सुन्दर शब्द है ये सदी वी अपां विचार कर दे जाए ये विद्वान पुर्ष आखदे हन के जिन्नावी खा अलसा पंथ है ओ देज शब्द उसदे नाल लगदा है ये देज शब्द अर्थ की हुंदा पहला अपां ए समझ लए कि जेड़े पंची पैदा हुंदे या उन्नानु देज आख्या जन्द है क्योंके जेड़े पंची ने उन्नादा दो वार जन्म हुंदा है पहला आंड देज रूप देविच जन्म हुंदा ते आंडे तो बाद फिर उन्नादा स्रीर बार आके फिर जन्म लेंदा है उसे परकार ही जेड़ी चीज दो वार पैदा हुई हुवे जिमें आपां दाइनों में देज आख सगदेयां लसी नु में आपां देज आख सगदेयां क्यो क्यों कि वो दो वार पैदा हुदी है उसे परकार ए जेड़ा देज शब्द है वो सारे खालसें दे लई सारे सिंगां दे ली वरतिया जन्दा है एस्दे की माइने हन एस्दा माइना ए है कि पहला साथा जेड़ा जन्म है ओ साधे माता पिता दे राही ए संसार दे विच हुंदे ओसकों बाद जेड़ा जनम है ओ साहिव श्री गुरू गोबिन सिंग महराज जी दे साजे होई जेड़े खाल से पंथ दे पैरो कारहन पंज प्यारे हन और माता साहिव देवा कोर दी पावन पुवितर बक्षिश जेड़ी है ओस दे संजुगत समेल दे नाल सानु अम्रत दी दाद दिन दे हन जेस्तों साधा जेड़ा एक पुनर जनम है ओ होना करते तां करके सिरी गुर्परताव सूर्ज गरंथ दे ए बचन पाई संतूख सिंग जी ने लिखे या के देज बिन केस जो पाहल उतारे के जेड़ा खालसा जेड़ा गुर्सिख इसे परकार जेड़ा सिंग ए बिना केसा तो पाहल लेंदा है अम्रत शक्दा है तेसपा खंडी दूर नवारे ओ जेड़े पखंडी हन उना नू अपने तो दूर कर देना करो पावन इतिहास दे अंदर बड़ी सुन्दर साखी आँदी है के जेड़े बाबा बुटा साहिब जी दी कोल दे वेच पाई राम कोईर जी होएया पाई राम कोईर जी जीवन मुक्त ग्यानी होएया जिनना दी बहुत जेड़ी अवस्था है इननी को अवस्था उनना दी बाण चुकी सी के हास रासदा पर संग इतिहास विच आउदा है केंदे हन के जदों उप परशादा पाने शकन लगदे सान ते उननो ए नहीं पता लगदा सी के उप परशादे किनने को शक गया उनना दा एक सेव को हुंदा सी जेड़ा परशादा गेंदे गेंदे हार जानदा सी आखर उसने एक किता के एक फिर रसी उसने मिन के रख लई ते ओ रसी दे नाल टेट मिन लेंदा सी के ज़दो इना टेट हो गया समझ लेना करो के ए राज गए ले सो अपनी अवस्था अपने स्रीर दा जड़ा ग्यान वी उना नू उना दे जीवन दे विचों खत्म हो गया सी सो कैन तो पाव ए है के पाई राम कोईर जी दा परसांग सानू मिलदा है पाई राम कोईर जी ने पहला जड़े केस हन उ नहीं रखे होए सान ते एक वार गुर सिखा ने बेनती कीती स्री गुरु गोवन सिंग महराजी नू के सत्गुरु साहिब जी तुसे सारे अनू आख दे हो के सारे तुसे केसा तारी होवो पर ओ देखो पाई राम कोईर ता केस रख दे नहीं पावन इतिहास विच बचन आउदे ने केतक सिंग विचारत रहें ब्रिद बंस को गुर नह कहें के कई जड़े सिंग सूर में ओ विचार कर देया के ए शायद पाई राम कोईर जी वड़ी कुल चोने बाबा बुड़ा साहिब दी कुल दे विचोने तां करके इना नू आख दे ने के तुसी केस रखो सिर पर केस नहीं रखवाए पहरह चीरा नहीं हटाए केंदे के ए बाकीक कार पैन दे ने कशेरावी पौंदे ने कडावी तारिया होया पर ए केस क्यों ने रख दे इह सब के मन संसा रहे सकल खाल सा उत्तर चहे दया सिंद सोन कैसब बेनना राम कोईर की देशकर नैना दया दे सिंद सिरी गुरु गोबन सिंग महराजी ने गुर्सिखां दे ए बचन सोन के सवाल सोन के इदा बचन आखे बिकसत सिरी मुख बाक बखाने उच्ट केश रखबे सिख जाने पाई राम कोईर जिन वाखिया के सारे गुर्सिखां आखरे हाना के केश रखने बहुत जरूरी हन बहुत दुरुस्त हन इसके सिर पर पी बड़ केश नित अंतर को वद है विशेश सत्गुरु जी आखन लगे के पाई राम कोईर जी जे तो हाटे सिर्दे उपर सोने केश शिशोबत होन गे सोना सुन्दर दाड़ा होवेगा तां फिर तोहाड़ी अंदर दी जेड़ी अवस्था है उसदे विच होर वदेरे पारी फर्क पवेगा होर वदेरे वदनी शुरू होवेगी केम बिन केश रह है एह सिख कभू हूं को रख है सिंग पवेख तां पाई राम कोईर जी आखन लगे के तोहाड़ी सत बचन हन और वाले समेदे अंदर में जेड़े केश हन इना नू जुरूर रखांगा तां सत्गुरा दा बचन मन के पाई राम कोईर जी ने सत्गुरा नू बड़ी निम्रता दे नाल बेनती किती के राम कोईर कर जोर सीसन वाया गुरा नू गुरा नू सीसन वा करके सिर चुका करके बेनती किती मेहर करो हाम मोर मेहर करो मम ओर सुदा शुकावो दासनू के मेरे उपर मेहर करो अमर्त दी जेड़ी दात है ए मेनू बख्षना करो मन लई गुर देव अर्ज करी जो दासने त्यारी करी विचार अमर्त वेले उठके सत्गुरा नू कीती होई बेनती परवान होई ते पाई राम कोईर जी ने अगली स्वेर सब त्यारी केश रखके कुछ समय बाद जदो ए बेनती परवान होई ते एक स्वेर ऐसी आई अर्दास बेनती करके सब परकार दी जड़ी त्यारी है वो अमर्त वेले उठके करना कीती तारे पांजक कार सन केशी इशनान कर केशी इशनान करके पंजे जड़ेक कार उना नू पहन करके कीता ठीक त्यार अमर्त पंजा प्यारियां पंजा प्यारियां ने चंगे तरीके दे नाल पावन अमर्त दा बाटा जड़ा पंजा बाणियां नू पढ़ करके उस नू त्यार कीता ये पंजा बाणियां दा जिड़ा जिकर है ये भी आपां किसे देन करांगे क्योंके आज दे समे दे अंदर एस गालदा भी बड़ा पारी विरोध हो रहा है के तुसी प्रमान देना करो के साथगुरा ने किते पंजा बाणियां दे नाल अम्रत त्यार कीता सी ओ एक वखरा विशा है अपां फिर किसे देन विचारंदा जतन करांगे सो इस परकार पंजा ककारा नू तार के पंजा बाणियां दे राही पंजा प्यारेया ने पावन अम्रत दे बाटे नो त्यार कीता आप अती हिततार चोजी गुराँ शिकाया आप पंजा प्यारेया दे वेट लगके सिरी गुरु गोविन सिंग महराजी ने पाई राम कोईर नो जेड़ा पारी अम्रत सी उसनो शिकाणा कीता तारिया तेस नाम सिरी गुराँ गुरु बख्ष सिंग उस दा जेड़ा नाम है पाई राम कोईर तो हटा के पाई गुरु बख्ष सिंग रख देना कीता आप अब इव चार अज एक क्यों कर रहे हैं जेड़े गुर्षिख ए आख दे हन के जेड़ी अवस्था है उँ अंदर दी होनी चाही दी है पाई राम कोईर दी जेड़ी अवस्था है उस दे तुल पुजना बहुत आखा है उता कोई कोई सूरमा कोई कोई सिंग सेवक ऐसा है जेसने पावन सुरूप नू पावन गुरा नू अपना तान मान तान सब साउप गुर को ऐसी जना दे अंदर पावना आ जाया कर दी है उही उस अवस्था दे तारनी हो जन दे है नहीं ते सानो कोई आखे सूरी वी चबो देवे सूरी चबाउन दी दूर गल है सानो कोई आखे एक गल भी आख देवे ते साड़ी अवस्था विगड जन दी है पर ऐसे जड़े महान अवस्था वाले करनी वाले जड़े महातमा पाई राम कोईर जी होई है उना दे वर्गा ते असी नाम ने जाप सकदे उना दे अवस्था दे बराबर दे अपां पुझ ने सकदे पर फिर भी देखो सत्गुरा ने पाई राम को एरनुवी केशर खाई अमर्त शकाया ते जेडे लोग आज दे समेदे अंदर ए आख देया के नहीं जी बारी तोरते कोई फर्क नी पेंदा अंदरों मान शुद होना चाहिदा है शायद उना नो बहुत वड़ा पुलेखा है के मान जेडा है वो कोई खड़ाणा नहीं है के जेडा असी खरीदिया ते खेटना शुरू कर देने है ये साटा मान है जदो एस दे नाल पंगा पवेगा फिर ही पता लगदै क्योंकि आपने लाके दे अंदर ता सारे शेर हूं देया जेमें जेड haven हूं देया उव ही कही तरह दे हूं देया एक हूं देया चौंके दे पलवान जेड़े चौंके दे वेचेही फड़ा मार नाले हुंदिया के रोटी क्योणि पकाई पर जदौ उन्हा पुलवाना दा बार किदे पंगा पैन दा है फिर पता लगदा है के उचौंके दा पलवान है जा असली पलवान है उसे प्रकार जेड़े माननों आपा आखर यां के मान साफ होना चाहिदा है ए जदो मान दे नाल साथे पंगे पर पता सानों फेर लगना है ओ क्यों क्यों के मान के मारे मार गए काजी मुला सेख वड़े वड़े जेड़े तारमिक लोक ने ओ एस मान तो हार चुके ने असी केड़ी खेत दी मुली यां वड़े वड़े रिशी मुनीत पसवी देवी देवते हार गए या असी की चीजां असी शुकर मनाईए साथ गुरांदा के सानों इना जाता पाता दी वंड़ियां दे विच्चों वरना आशरमा दी वंड़ियां दे विच्चों कड़ के सानों एक पंथ एक गरंथ एक निशान और एक अम्रत दी दाद दे दिती है आपा साथ गुरांदों वारे वारे जाईए ते इना बख्षिशां दी जेड़ी संभाल है ओ करनी प्रारंब करिये एस दे विच्च ही साथा लाब है एस दे विच्च ही साथा फाइदा है सो ए बेंटियां आप दी ने परवान करनीयां दी रेंदी होई विचार अपा कल दे देन विचारन दा जतन करांगे हुईयां बेंट पुलांदी खिमा बख्षनी वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की पते